मैंने यहाँ पे कुछ वीडियो फुटेज लिया, फिर मैंने A I से वॉइस ओवर बनाया, फिर मैंने कुछ अमेजिंग एडिटिंग टेक्निक का यूज़ किया और फाइनली हमने ये रील बना लिया।
Glamour. Enhancing natural beauty and confidence.
तो इसको हम कैसे बनाए वो हम बहुत ही ईजी वे में सिर्फ चार स्टेप में हम सीखने वाले हैं। फुटेज का जो बेस्ट मोमेंट है जो आपको ऐड में रखना है उसको आप सबसे पहले आप टाइमलाइन पे ले आओ। जैसे कि मुझे लगता है कि इस वाले मुझे यहाँ से फुटेज में यहाँ से लेना है तो ये मैंने यहाँ पे कट किया और कितने देर का ऐड है इससे फ़र्क पड़ता है, इसको मैं यहाँ पे टाइमलाइन पे लेके आ गया। ठीक है, तो ये अपने पास में ये फुटेज अपने पास में आ गया। ठीक, इसी तरीके से सारे फुटेज को ओवरलैप कर दो एक के ऊपर एक। ये मैं बहुत अमेजिंग टेक्निक मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ। सारे फुटेज को यहाँ पे ओवरलैप कर दो। ठीक है, और ये दो फुटेज हो गया, ये तीन फुटेज, इसको मैंने ओवरलैप कर दिया। इसके ऊपर जो जो आपको बेस्ट मोमेंट लगता है कि हाँ ये मेरे फुटेज का बेस्ट मोमेंट है, मैं यहाँ पे उसको आप यहाँ पे लगा दो। ठीक है, उसके बाद मैं यहाँ पे लेके आ गया। इसमें भी देखो आपके इसके बेस्ट बेस्ट मोमेंट क्या है और बेस्ट मोमेंट यहाँ पे लग गया। स्टेप नंबर टू क्या है कि साउंड को रीड करना। साउंड जो आप जो भी आप यहाँ पे साउंड इफेक्ट यूज करने वाले हो उसको सुनो मत, उसको रीड करो, आंखों से देख कर पता लगाओ कि कहाँ कहाँ कौन कौन से यहाँ पे कट्स आ सकते हैं। तो जैसे मेरे पास में ये साउंड इफेक्ट है, ये कि आप जितना भी आप यहाँ पे चीज़ें देख रहे हो ना, अप एंड डाउन, ये सारे के सारे यहाँ पे कट्स हैं। तो साउंड को सुनने से पहले साउंड को पढ़ो कि साउंड में कहाँ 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 कट है। अब ये देख सकते हो ये जो डाउन है ये साउंड डाउन है, ये जो अप है ये आपके अप अप वाले पार्ट है। तो आपको यहाँ यहाँ आपको कट लगाना है, आप यहाँ यहाँ आपको फुटेज में कट लगाना है। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे कोई सिंक नहीं है, ऑडियो के साथ कोई यहाँ पे सिंक नहीं हो रहा है। तो आपको क्या करना है, कट्स लगाने हैं। जहाँ आप थोड़ा सा और इसको जूम कर कर सकते हो। फर्स्ट साउंड यहाँ पे ड्रॉप हो रहा है तो मैं सारे फुटेजेस में यहाँ पे लगा रहा हूँ कट सब पे। फिर फिर दूसरा साउंड यहाँ पे ड्रॉप हो रहा है तो मैं यहाँ पे इसको ना कट लगा रहा हूँ। तीसरा यहाँ पे ड्रॉप हो रहा है। ईजी तरीका मैं बता रहा हूँ बीट के साथ फुटेज को सिंक करने का। तो आपको करना क्या है कि जितने भी यहाँ फुटेजेस हैं उसको एक बार में एक ही फुटेज आपको दिखाना है। तो जैसे फर्स्ट वाले में ऊपर के तीन फुटेज में डिलीट कर रहा हूँ, ठीक है, तो ये डिलीट हो गया। सेकंड वाले केस में मुझे नीचे से एक डिलीट करना पड़ेगा, ये डिलीट कर दिया, ये डिलीट कर दिया, तो एक दो आ गया। उसके बाद ऊपर से ऊपर से मैं एक डिलीट, ऊपर से मैं फर्स्ट वाला यहाँ पे डिलीट करूंगा और नीचे से दो यहाँ पे मैं डिलीट करूंगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि V one, V two, V three इस टाइप के आपको चलाना, V one, V two, V three, V four. तो अब अब बच गया अपने पास we four, तो अब सीधा हमने we we four ले लिया। तो इस टाइप से ये चीज़ें आ गई। उसके उसके बाद में आपको फिर से वही चीज़ रिपीट करना है। ऊपर से तीन यहाँ मैंने डिलीट किया, फिर मैंने नीचे डिलीट किया, फिर ये सारी चीज़ें यहाँ पे चल गई। उसके बाद में जब ये सारी चीज़ें कर लोगे तो साउंड के साथ कुछ ऐसा आपको मैच होता हुआ दिखेगा।
ठीक है, तो फिर आपने यहाँ पे देखा कि साउंड के साथ में हल्का सा मैच हो रहा है, लेकिन बहुत अच्छा मैच यहाँ पे नहीं हो रहा, क्योंकि साउंड के क्योंकि साउंड के बीच में एक छोटा सा भी और एक बीट है जिसको आप यहाँ पे सुन सकते हो। ये यहाँ पे सुनो, टक टक करके यहाँ पे बीट आ रहा है, वहाँ पे आप इफेक्ट्स का यूज़ कर सकते हो जो कि इसी वीडियो के नीचे आपको डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये पहला बीट यहाँ पे शुरू हो रहा है, तो जस्ट मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे दो फुटेजेस आ रहे हैं, फर्स्ट फुटेज ये आ रहा है और सेकंड फुटेज ये आ रहा है। तो मैं यहाँ पे सिंपली लगा रहा हूँ कट वन और यहाँ पे लगा देता हूँ कट टू। ठीक है, तो हल्का सा इफेक्ट होगा, लेकिन वो चीज़ें फिर म्यूजिक के ऊपर आपको सिंक होता हुआ दिखाई देगा। ठीक है, उसके बाद में मैं चला गया इफेक्ट में। जब आप यहाँ पर डाउनलोड करोगे प्रीसेट लास्ट वीडियो की तरह, तो आपको प्रीसेट वाले टैब में ये बन के आ जाएगा। प्रीसेट कैसे इंस्टॉल करना आपको पता है। तो यहाँ पे मैं आपको एक शटर ग्लिच करके ट्रांजिशन दे रहा हूँ, जिसको आप जैसे इसके ऊपर ड्रैग ड्रॉप करोगे तो कुछ इस टाइप से आपकी फुटेज बन जाएगी। आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस टाइप की फुटेज बन जाएगी और दोनों फुटेज पे आपको इसको करना है। तो जब आप इसको चलाओगे तो आप कुछ हल्का सा लगेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा सिंक हो जाएगा। ये देखो, अब हल्का सा है, देखो ये देखो, अब यहाँ पे ये बीट आ रहा है दूसरी बार, तो दूसरी बार मैं सेम क्लिप से मैंने यहाँ पे अप्लाई कर दिया, तो ये कुछ यूँ दिखे। ठीक है, लास्ट वाले क्लिप में हमें क्या करना है कि हमें इसको, ये ऑफ बीट जा रहा था, हमें इसको सिंक करना है इस टाइप से लेकर। और स्टार्टिंग में भी हमें इसी टाइप का एक यहाँ पे ये दूसरा बार इसी में ग्लिच में दे रहा हूँ, इसको जस्ट यहाँ पे लगा देना है। तो अभी हम सेकंड स्टेप में ही है, तभी हमारे एडिटिंग में एक वो वाली प्रो वाली वाइब आ रही है, आप यहाँ पे देख सकते हो। अब वॉइस ओवर वाली जितनी भी A I है वो सब पेड है, है ना, जितने भी सारे पेड है, लेकिन बहुत सारे लोगों का इतना बजट नहीं होता। तो मैं आपको यहाँ पे बहुत ही अमेजिंग एक टेक्निक बता रहा हूँ। आप सीधा क्रोम में जाओ और क्रोम में जाने के बाद में आपको यहाँ पे एक एक्सटेंशन यूज़ करना है, क्रोम ऑडियो कैप्चर। ये करता क्या है, जितने भी जो भी ऑडियो आपके ब्राउजर में प्ले होगा वो ऑडियो यहाँ पे ये सेव कर लेगा। अब बारी आती है कि वॉइस ओवर में आप यूज़ क्या करोगे, जो कंटेंट क्या यूज़ करोगे, क्या A I से बुलवाओगे कि आपका एड एकदम एड जैसा यहाँ पे लगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है चैट जीपीटी। चैट जीपीटी में मुझे ये सारी चीज़ें मिल गई है कि आप ये बुलवा सकते हो, और उसमें मुझे ये बहुत अच्छा लगा, ये वाला पार्ट बहुत अच्छा लगा, जो कि सुनने में भी काफ़ी ठीक लगेगा। और अगर ये कॉस्मेटिक ब्रांड का रील है तो उसके लिए एक लोगो भी चाहिए, तो मैंने यहाँ पे एक लोगो भी बना लिया है। आपका जो मन करे वो Ai Website आप यूज़ कर सकते हो वॉइस ओवर के लिए। और आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो वेबसाइट है वो पेड है, लेकिन मैं जो यहाँ पे ऑडियो कैप्चर वाला एक्सटेंशन की बात कर रहा हूँ उससे आप ये प्रीव्यू इसका सेव कर सकते हो, जो कि हाई क्वालिटी है। बस हमें डाउनलोड करने के पैसे मांगता है, लेकिन हम, हम उससे पहले ही चीज़ों को यहाँ पे सेव कर लेते हैं। ठीक है, जैसे आपके पास में Ai Voice Over वाली चीज़ें आ गई तो ये A I जैसा साउंड करता है।
Glamour. Enhancing natural beauty and confidence.
फिर इस टाइप से आपको यहाँ पे ये साउंड करेगा, जो कि सुनने में काफ़ी ज़्यादा A I generated वाली चीज़ें लगती है। लेकिन जब ये म्यूजिक के साथ आप इसको सिंक कर दोगे तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। जस्ट मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि मैंने इसको म्यूजिक के साथ में कैसे मैंने यहाँ, इसको यहाँ पे सिंक किया है।
Glamour. Enhancing natural beauty and confidence.
ठीक है, यहाँ पे आप, यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने म्यूजिक को थोड़ा सा लाउड रखा है, जिसमें इसकी जो वॉइस की जो मेन टोन है वो पता ही नहीं चले, जो आप जो यहाँ पे जो A I वाला टोन है वो पता ही नहीं चले, लेकिन वॉइस भी यहाँ पे सिंपल समझ में आए। प्लस मैंने यहाँ पे कुछ कट्स डाले, प्लस मैंने यहाँ पे कुछ यहाँ पे कट्स यहाँ पे डाल दिए हैं कि जैसे हम जनरली बोलते हैं रुक रुक के बोलते हैं, तो उस तरीके से मैंने यहाँ पे कट्स लगाए हैं। पहले ये सारे एक जैसे ही थे, एक पास में थे, यहाँ पे पास में थे, लेकिन मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा कट डाला है कि ऐसा लगे कि कोई रुक रुक के बोल रहा है, जो जनरली हम ह्यूमन बोलते हैं। ठीक है, टेक्स्ट ओवरले आज के डेट में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पे बन गया है। अगर आपके टेक्स्ट ओवरले बढ़िया है तो लोग आपका ऐड देख लेते हैं। ठीक है, तो उसके लिए मैं यहाँ पे सीधा फोटोशॉप में जाऊँगा और क्या फॉन्ट यूज़ करेंगे क्या, और इसके लिए आपको कुछ ऐसा फॉन्ट यूज़ करना है जो कि आपके वॉइस ओवर से, आपके म्यूजिक से, आपके कमर्शियल के टोन से, आपके कमर्शियल के इमोशन से वो फॉन्ट बहुत अच्छे तरीके से मैच करे। तो फॉर एग्जाम्पल मुझे टेक्स्ट ओवरले में यहाँ पे सिर्फ एक वर्ड लिखना है, जिसका जो वर्ड है कॉन्फिडेंस, है ना। आप यहाँ पे देख सकते हो एक वर्ड है कॉन्फिडेंस, और प्लस मुझे लोगो भी वहाँ पे दिखाना है, यहाँ पे ये लोगो भी दिखाना है, और मुझे इस सबको यूज़ करके एक टेक्स्ट ओवरले यहाँ पे क्रिएट करना है। उसी वीडियो फुटेज के स्क्रीनशॉट पे लेके जाऊंगा जिससे मुझे एक प्रीव्यू मिल सके कि मैं कैसा ये टेक्स्ट ओवरले लगने वाला है। यहाँ पे जो मैं फॉन्ट यूज़ करने वाला हूँ कंप्रेस्ड वाला फॉन्ट यूज़ करने वाला हूँ, जो कि एक, एक कॉस्मेटिक वाला वाइब भी देगा, प्लस एक बोल्ड वाइब भी यहाँ पे देता है। यहाँ पे अपने पास में एक फॉन्ट है, ये फॉन्ट है जो कि यहाँ पे सबसे एकदम सही जाएगा। इसको थोड़ा बिगर किया, ठीक है, और अपना लोगो को, सिर्फ लोगो मैंने यहाँ पे लिया और उसको थोड़ा सा बिगर किया और दोनों को यहाँ लगाया। दोनों को मैंने इसको इस टाइप से मतलब अलाइनमेंट कर लिया और थोड़ा सा इसको नीचे कर दिया। फॉर स्किन एंड हेयर को थोड़ा सा मैं नीचे ले आता हूँ और इसके बीच में मैं एक एक्स लिख देता हूँ, है ना, आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है एक्स, तो इस टाइप से मैंने यहाँ पे लिख दिया एक्स। और ये सबका कलर मैं हल्का सा इसको येलो टोन में लेके जाता हूँ। उसको इसको बंद किया और इसको एज ए पीएनजी यहाँ पे एक्सपोर्ट किया। पीएनजी में एक्सपोर्ट करने के बाद में अब काम है कि आप इसको प्रीमियर प्रो में इसको इंपोर्ट करो। तो सिंपली मैंने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया है। अब इसको जस्ट ड्रैग ड्रॉप करना है टेक्स्ट ओवरले को। अब ये आपको एक कमर्शियल वाइब क्रिएट करके देगा। जस्ट मैं आपको यहाँ पे प्ले करके दिखाता हूँ, फिर आप देखना ये कैसा लग रहा है टेक्स्ट ओवरले के साथ में। टेक्स्ट ओवरले यहाँ पे डलते ही इसके अंदर एक कमर्शियल वाला वाइब यहाँ पे आ गया। आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक कमर्शियल वाइब ये यहाँ पे दे रहा है, ठीक है। उसके बाद में आपको क्या करना है कि जो यहाँ वॉइस ओवर में आ रहा है उसको जस्ट ऑन स्क्रीन पे टेक्स्ट में डालना है। सेम फॉन्ट से भी डाल सकते हो, ये देखो, है ना। और अगर मैं आपको एक वॉइस ओवर लगा के दिखाऊं तो ये कुछ इस टाइप से आ रहा है, ये देखो,
Glamour. Enhancing natural beauty and confidence.
और लास्ट और लास्ट वाले फुटेज में भी हल्का सा वही वाला ग्लिच वाला इफेक्ट जो मैंने अभी यहाँ पे दिया है उसको यहाँ पे ऐड कर सकते हो, जो कुछ इस टाइप से दिखेगा। और लास्ट में लोगो आप यहाँ पे दिखा सकते हो। इसी को जब आप फाइनल म्यूजिक के साथ में सुनोगे तो कुछ इस टाइप से आपको यहाँ पे दिखाई देगा।
Glamour. Enhancing natural beauty and confidence.
तो जितने भी मैंने यहाँ पे इफेक्ट आपको दिखाया है इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जहाँ से उसको डाउनलोड करके आप अपना रील यहाँ पे बना सकते हो, आप अपना रील यहाँ पे बना सकते हो। मैंने अपने वाले केस में पिक्सल से फुटेज उठाया जस्ट रेफरेंस के लिए, आप वाले केस में आपका अपना फुटेज हो सकता है। म्यूजिक को पढ़ो, कट करो, A I से वॉइस ओवर बनाओ और A I को यूज़ करके एक अमेजिंग सा आप यहाँ पे रील बना सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।